हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes by Rajput Shani के हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एन टी ए नेट ने एग्ज़ाम की डेट जारी कर दी है। सोशियोलॉजी का एग्ज़ाम हमारा पंद्रह से तेईस दिसंबर के बीच में होना है, तो उसके दृष्टिकोण को रखते हुए हम लोग थोड़ा तेज़ी से प्रैक्टिस सेट करेंगे। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन है, यह किसने कहा है कि स्थानीय क्षेत्र तथा सामुदायिक भावना समुदाय के आधार हैं? Westermarck, Sumner, MacIver, Page, Pareto. तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। मैकाइवर एवं पेज ने कहा है कि अस्थायी क्षेत्र तथा सामुदायिक भावना समुदाय के आधार हैं। इसके साथ साथ उन्होंने निश्चित भूभाग को भी आवश्यक माना है। अगला, यह किसने कहा है कि बंदी गृह एक समुदाय है? तो MacIver, Ginsberg, Green, Gilling and Gilling. तो राइट आंसर ए हो जाएगा। मैकाइवर ने बंदी गृह में हम की भावना और निश्चित भूभाग के आधार पर एक समुदाय माना है। अगला, संस्कृति को इंद्रियपरक, विचारात्मक, आदर्शात्मक रूपों में किसने वर्गीकृत किया है? सोरोकिन, स्पेंसर। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। सोरोकिन ने संस्कृति को इंद्रियपरक, विचारात्मक और आदर्शात्मक रूपों में विभाजित किया है और यह उन्होंने सोशल एंड कल्चरल डायनामिक पुस्तक में इसका विभाजन किया है। अगला, सामाजिक मूल्य मुख्यतः एक है, सांस्कृतिक अवधारणा, आर्थिक अवधारणा, राजनैतिक अवधारणा या आध्यात्मिक अवधारणा। तो सामाजिक मूल्य हमारा सांस्कृतिक अवधारणा है। अगला, ऐसा समूह जिसे व्यक्ति महत्वपूर्ण समझता है और उससे से अपनी तुलना करता है, द्वितीयक समूह, प्राथमिक समूह, संदर्भ समूह या सांस्कृतिक समूह। तो जब ऐसे समूह से जिसमें व्यक्ति महत्वपूर्ण समझता है उसे से अपनी तुलना करके अपने को हीन समझता है तो उसे संदर्भ समूह कहते हैं। अगला, संदर्भ समूह की अवधारणा मर्टन ने अमेरिकन सोल्जर नामक पुस्तक में प्रस्तुत की है। अगला, निम्नलिखित में से अर्जित परिस्थिति का उदाहरण है बाल्यावस्था, नारीत्व, आचारत्व या नागरिकता। तो बाल्यावस्था हमारा प्रदत्त परिस्थिति है, नारीत्व भी प्रदत्त परिस्थिति है और नागरिकता भी प्रदत्त परिस्थिति होती है, जबकि आचारत्व हमारा ज्ञान को अर्जन करके प्राप्त किया जाता है, तो यह हमारा अर्जित परिस्थिति के अंतर्गत आएगा। तो राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विवाह का नव स्थानीय नियम है? नया रसोई घर बनाने वाले पति पत्नी, नया उपासना स्थल निश्चित करने वाले पति पत्नी, या अपना नया निवास स्थान संगठित करने वाले पति पत्नी, या नया पड़ोस प्राप्त करने वाले पति पत्नी। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। नव स्थानिक उसे कहेंगे जब पति पत्नी नए स्थान पर जाकर अपना निवास स्थान बनाते हैं। और निवास के आधार पर विवाह एवं परिवार को नवस्थानी, पितृस्थानी, मातृस्थानी, मातृपितृस्थानी, मामास्थानी एवं द्वितीय द्विस्थानी में विभक्त किया गया है।
नवस्थानी प्रमुखतः पश्चिमी देशों में ज़्यादा पाया जाता है। सरल समाजों में राजनैतिक संस्था का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा आधार है? नातेदारी, राजस्व, जनरीति या रूढ़ी। तो सरल समाजों में मुख्यतः नातेदारी व्यवस्था सामाजिक संरचना का प्रमुख बिंदु होता है। तो इसका राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। अगला, सामाजिकरण एक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत सामाजिक प्रतिमानों को स्थापित किया जाता है, जीव का क्रमिक परिवर्तन होता है, प्रत्येक वस्तु समाज की है का घोषणा करना या समाज को अपने अपनाने का प्रशिक्षण। तो समाजीकरण समाज के प्रतिमानों को स्थापित या सीखने को समाजीकरण कहते हैं। किम्बाल यंग के अनुसार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्रों में प्रवेश करता है या समाज के विभिन्न समूहों का सदस्य बनता है, जिसके द्वारा उसे समाज के मानकों एवं मूल्यों का स्वीकार करने की प्रेरणा मिलती है। अगला है, समाजशास्त्र विशुद्ध सामाजिक भौतिकी है या कथन संबंधित है। तो समाजशास्त्र को विशुद्ध सामाजिक भौतिकी अगस्त काम्टे मानते हैं। अगस्त काम्टे ने 1838 में समाजशास्त्र नाम रखा। इसके पूर्व इन्होंने समाजशास्त्र को सामाजिक भौतिकी कहा था। अगला, निम्नलिखित में से आर्य लोग किसकी पूजा नहीं करते थे? वर्ष वर्षा देवता इंद्र, अग्नि देवता अग्नि, सूर्य देवता सूर्य, धन की देवी। तो आर्य लोग धन की देवी की पूजा नहीं करते थे। श्रम विभाजन का आधार है जाति व्यवस्था, जनजाति व्यवस्था, श्रम, समाज। श्रम विभाजन का आधार हमारा श्रम होगा, सॉरी, श्रम विभाजन का आधार है समाज। समाज में श्रम विभाजन का आधार होता है। तो यहाँ अपोजिट पूछ लिया है, क्योंकि श्रम विभाजन के आधार पर ही परिस्थितियों का निर्धारण होता है, समाज में परिस्थितियों का निर्धारण होता है। जजमानी व्यवस्था सेवा के बदले हुए वस्तु विनिमय है, कानून के अनुसार, प्रथा के अनुसार, वस्तुओं के मूल्य के अनुसार या प्रदत्त सेवा के अनुसार। तो यह प्रथा के अनुसार होगा। जजमानी व्यवस्था सेवा के बदले वस्तु विनिमय। जजमानी प्रथा के अंतर्गत एक जाति दूसरी जाति की सेवा करती है, उसके बदले उसे सेवा प्राप्त करने वाली जाति भी उसकी सेवा करती है अथवा उसे वस्तुओं का भुगतान करती है, जो कि ग्रामीण समुदायों में देखा जाता है। अगला, ग्रामीण तथा नगरीय समाज के मध्य निम्नलिखित भिन्नताओं में से कौन सा अत्यधिक मौलिक है? परिवहन प्रणाली, परिवहन साधन, व्यावसायिक भिन्नता, वर्ग भिन्नता। तो व्यावसायिक भिन्नता ग्रामीण एवं नगरीय क्षेत्रों की प्रमुख अंतर के रूप में देख सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ तक प्राथमिक उद्योग या कृषि पाई जाती है, वहीं नगरीय क्षेत्र में द्वितीयक या तृतीयक उद्योगों की प्रधानता होती है। अगला, समाजशास्त्र में शास्ति से बोध होता है पुरस्कारों से, केवल दंडों से, पुरस्कार एवं दंड से या अनुमोदन से। तो समाजशास्त्र में शास्त्री या अभिमति का अर्थ अंकुश, निषेध या दंड होता है, तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। सेंसेस, अंग्रेजी में इसे सेंसेस कह सकते हैं, सेंसन। तो पुरस्कार और दंड सेंसन के अंतर्गत आते हैं। अगस्त काम्टे ने समाज के अध्ययन को विभाजित किया है, सामाजिक स्थिति की विज्ञान तथा गतिकी, सामाजिक गतिकी विज्ञान, अंतर समूह, बाह्य समूह, अधा संरचना, अधो संरचना या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अगस्त काम्टे ने समाज का विभाजन सामाजिक स्थितिकी विज्ञान और सामाजिक गतिकी विज्ञान के रूप में किया है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक समूह संबंध का उदाहरण है? अवैयक्तिक संबंध, औपचारिक संबंध, रक्त संबंध, टोली संबंध। तो प्राथमिक समूह का संबंध रक्त संबंध पाया जाता है और कुछ तथ्यों में विवाह संबंध पाया जाता है, जैसे कि पति पत्नी के बीच पाया जाने वाला प्राथमिक समूह। तो प्राथमिक समूह की प्रमुख विशेषताएं संगठनों संबंधों में घनिष्ठता, अवैयक्तिकता, अनौपचारिकता आदि उदाहरण के रूप में देख सकते हैं। लेकिन प्राथमिक समूह का सर्व प्रमुख उदाहरण रक्त संबंध कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसने सामाजिक परिवर्तन के सामाजिक सांस्कृतिक गत्यात्मकता का सिद्धांत प्रस्तुत किया है? Toynbee, Sorokin, Gillen and Gillen, Pareto. तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा सोरोकिन। सोरोकिन की मान्यता है कि सामाजिक परिवर्तन घड़ी के पेंडुलम की तरह एक स्थिति से दूसरी स्थिति के बीच होता रहता है, जिसका उल्लेख उन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक गतिशीलता, सोशल मोबिलिटी और सोशल क्लाइंबिंग के अंतर्गत दिया है। अगला, अपराध के साहचर्य विभेदक सिद्धांत को निम्नलिखित में से किसने प्रस्तुत किया है? वाल्टर रेकलेस, इलियट एवं मैरिल, सदरलैंड या टेफ्ट। तो अपराध के साहचर्य विभेद का सिद्धांत सदरलैंड के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। निम्नलिखित में से किसने प्रजाति के एक विशिष्ट प्राणीशास्त्रीय प्रत्यय माना है? क्रोबर, ग्रीन, मैकाइवर एवं पेज या उपरोक्त सभी ने। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा क्रोबर। क्रोबर ने प्रजाति को प्राणीशास्त्रीय अवधारणा मानते हुए इसे तीन भागों में वर्गीकरण किया है, काकेसाइड, मंगोलाइड और निग्रोएड। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सत्य नहीं है? Baiga V Elwin, Iceman Islanders, R Radcliffe Brown, Bhil S C C Roy या हो डी एम मजूमदार। तो बैगा जनजाति का अध्ययन एल्विन ने किया है, अंडमान आइसलैंडर पे आर रेडक्लिफ ब्राउन ने की अध्ययन किया है, जबकि भील एस सी राय ने न करके टी नायक जी ने किया है और हो या सिंहभूमि बी एम मजूमदार द्वारा जनजाति का अध्ययन किया गया था। तो हमारा राइट आंसर सी हो जाएगा, सी सुमेलित नहीं है या सत्य नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रजाति का निर्धारक नहीं है? त्वचा का रंग, जन्मस्थान, नासिका या केस। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, जन्मस्थान प्रजाति निर्धारक नहीं है। प्रजाति निर्धारक के अंतर्गत जन्मस्थान निवास भिन्न भिन्न हो सकता है, साथ ही त्वचा का रंग भी प्रजाति के निर्धारण हेतु एक भ्रामक तथ्य है, क्योंकि यह भी भौगोलिक पर्यावरण प्रभाव में परिवर्तित होती रहती है। अगला, निम्नलिखित में से किसे भौतिक सॉरी किसने सांस्कृतिक भौतिक सांस्कृतिक विलंबन कहते हैं? जब अभौतिक संस्कृति भौतिक संस्कृति से पीछे रह जाती है तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा कि जब अभौतिक संस्कृति भौतिक संस्कृति से पीछे रह जाती है तो उसे सांस्कृतिक या भौतिक संस्कृति विलंबना कहते हैं। अब <clears throat> सांस्कृतिक विडंबना की अवधारणा अकबर ने अपनी पुस्तक सोशल चेंज में दी है। इसे इंग्लिश में कल्चरल लैग भी कहते हैं। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा सभ्यता का अंग नहीं है? व्यापारिक बैंक, कविता एवं संगीत, वैद्युत अंत या परमाणिक शक्ति। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, कविता एवं संगीत सभ्यता के अंग न होकर संस्कृति के अंतर्गत आएंगे। अगला, पर संस्कृति ग्रहण सामाजिक एकीकरण एवं आत्मसातकरण को उत्तम ढंग से वर्णित किया जा सकता है कि यह सामाजिक आंदोलन के चरण हैं, आत्मसात प्रक्रिया के चरण हैं, या समंजन के स्वरूप हैं, या प्रतिस्पर्धा विरोधी व्यवहार हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा कि पर संस्कृति ग्रहण सामाजिक एकीकरण और आत्मसातकरण को उत्तम ढंग से वर्णित करता है समंजन के रूप में। तो आज का यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।